हेलो फ्रेंड्स, मैं सुधीर स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल ScoreMax पे। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं आपकी IBO-5 की unit 13 Legal Aspects of Carriage of Goods। तो नॉर्मली अगर हम कैरेज ऑफ गुड्स की बात करें, हम नॉर्मली चार तरीके का या चार टाइप्स ऑफ कैरेज का यूज़ करते हैं अपने गुड्स को एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचाने के लिए। और उन्हीं कैरेज ऑफ गुड्स की जो लाइबिलिटीज़ होती हैं, जो हमारे लीगल एस्पेक्ट्स होते हैं, उनके बारे में इस चैप्टर में हम बात करेंगे। तो सबसे पहला आपका जो टाइप होता है बाय सी आप यूज़ करते हैं, बाय शिप अपने प्रोडक्ट्स को, अपने कैरेज को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाते हैं। दूसरा होता है बाय एयर, तीसरा होता है लैंड एंड रेल, और चौथा होता है आपके पास मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट। तो इन चारों कैरेज के बारे में हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बात आती है carriage of goods by sea. तो इसके अंदर नॉर्मली आप इसे नाम से समझ सकते हैं कि जब आप अपने प्रोडक्ट को, अपने गुड्स को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने के लिए सी का यूज़ करते हैं, समुद्र का यूज़ करते हैं, वाटरवेज का यूज़ करते हैं, तो वो कहलाता है आपका carriage of goods by sea. और इनका एक जो कॉन्ट्रैक्ट होता है, मतलब एक तरह से लीगल बाइंडिंग कॉन्ट्रैक्ट होता है आपके शिप ओनर और कह सकते हैं आपके शिपर के बीच में, कि एक कॉन्ट्रैक्ट होता है कि जिससे पता लगता है कि किस कंडीशन पे, किस रेट पे, किस फ्लाइट पे, कितनी वैल्यू में, किस टाइम पर, कहाँ से कहाँ तक प्रोडक्ट को पहुँचाएँगे। तो कह सकते हैं इनका जो ट्रांसपोर्ट होता है उसकी जो पूरी डिटेल होती है, एक रिटर्न कॉन्ट्रैक्ट होता है जो दोनों पार्टीज के लिए एक्सेप्टेबल होता है, उसको कहते हैं हम कॉन्ट्रैक्ट ऑफ असाइनमेंट। अब आपके कॉन्ट्रैक्ट ऑफ असाइनमेंट के अंदर क्या-क्या नॉर्मली बातें होती हैं, तो नॉर्मली सबसे पहली बात होती है कि एक कॉन्ट्रैक्ट होता है बिटवीन शिपर और आपके शिप ओनर के बीच में। ये प्रोडक्ट को एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचाने के लिए जो भी उस ट्रेड के अंदर, उस ट्रांसपोर्ट के अंदर जो भी टर्म्स, रूल्स, रेगुलेशंस या कह सकते हो जो लाइबिलिटीज़ होती हैं, उन सभी को इसके अंदर रिटर्न फॉर्म में लिखा जाता है। अब बात करते हैं कि हम किस तरह अपने प्रोडक्ट को एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचाते हैं। तो नॉर्मली हम दो तरह के चार्टर का यूज़ करते हैं बाय शिप, बाय सी। तो पहला होता है हमारा ट्रैम्प चार्टर और एक होता है हमारा लीनियर चार्टर। तो जो हमारा ट्रैम्प चार्टर होता है उसके अंदर क्या होता है कि हमारा जो शेड्यूल होता है वो कुछ भी प्री शेड्यूल नहीं होता, और नो हमारे कह सकते हैं उनका जो कोई रूट होता है वो फिक्स भी नहीं होता। तो जब हमारे पास रूट फिक्स नहीं है, हमारा शेड्यूल फिक्स नहीं है, तो इसके अंदर हमें जो एक तरह से जो एग्रीमेंट होता है, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ असाइनमेंट होता है, उसको कहते हैं हम चार्टर पार्टी। और जब आप लीनियर ट्रेड का यूज़ करते हैं या कह सकते हैं, तो लीनियर में क्या होता है कि आपका जो टाइम होता है, आपका जो वेजेस होता है, आपके पोर्ट होते हैं, सब कुछ प्री डिफाइन होता है। तो इसके अंदर आपको बिल ऑफ लेडिंग मिलती है, इनका जो कॉन्ट्रैक्ट होता है या आपको जो एविडेंस मिलता है उसमें आपको बिल ऑफ लेडिंग मिलती है। तो सबसे पहले बात करेंगे चार्टर पार्टी के बारे में। चार्टर पार्टी होता क्या है, तो ये एक तरह से म्यूचुअली, अ, आपकी कुछ टर्म्स होती हैं जो एक्सेप्ट करते हैं दोनों पार्टी, मतलब एक चार्टर उसको एक्सेप्ट करेगा, एक शिप ओनर उसको एक्सेप्ट करेगा, और जब वो दोनों म्यूचुअली उस चीज़ को, कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेंगे तो उसके बाद एक रिटर्न फॉर्म में एक कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसे कि हम चार्टर पार्टी कहते हैं। यह आपका ओरल भी हो सकता है और वर्बल भी हो सकता है। इसके अंदर आपके ट्रेड से रिलेटेड जितने भी टर्म्स होती हैं, कंडीशंस होती है, उन सभी को रिटर्न फॉर्म में लिखा जाता है।
क्योंकि अब जैसे हमने बात करी कि ये आपका रिटर्न में भी हो सकता है, ओरल में भी हो सकता है, मतलब वर्बल और रिटर्न दोनों हो सकता है। लेकिन जब हम बात करते हैं डिस्प्यूट्स की, तो वहाँ पर हमें कोई ना कोई एविडेंस देना होता है अपनी ट्रांजेक्शन से रिलेटेड, अपने कॉन्ट्रैक्ट से रिलेटेड। तो मैक्सिमम यही फोकस किया जाता है कि आपका जो भी आपका चार्टर पार्टी हो रिटर्न फॉर्म में हो, क्योंकि इसमें इन फ्यूचर अगर कोई नीड होती है, आपके कॉन्ट्रैक्ट में कोई डिस्प्यूट आता है, तो उसको सॉल्व करने के लिए हमें एविडेंस की नीड होती है, तो इसलिए इसको रिटर्न फॉर्म में लिया जाता है। और इसके अंदर चार्टर पार्टी में आपके प्रोविजंस भी होते हैं कि अगर कोई डिस्प्यूट आ जाता है तो उसको हम किस तरह सोल्व आउट करेंगे, कौन कौन सी थर्ड पार्टी को उसके अंदर इंक्लूड किया जाएगा, क्या किसकी क्या लिमिटेशंस होगी, उन सब चीज़ों के बारे में। हम बात करते हैं अंडरटेकिंग बाय शिप ओनर। जब हमारा शिप ओनर है जो हमारे प्रोडक्ट को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाते हैं उसके शिप से, उसके चार्टर, तो शिप ओनर की यहाँ पर कौन कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं उनके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहली बात जो अंडरटेकिंग होती है शिप ओनर्स की, वो सी वर्थीनेस बाय शिपर्स। तो इसके अंदर होता क्या है कि आपका जो शिप ओनर है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है अपने शिप की क्वालिटी की, अपने जो कह सकते हैं उसका परफेक्ट है शिप आपकी शिपिंग के लिए। मतलब वो जो अपना शिप आपको प्रोवाइड कर रहा है ट्रांसपोर्ट के लिए, अपने प्रोडक्ट को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए, तो यहाँ पर वो अंडरटेकिंग देता है कि उसका शिप की जो, उसके शिप की जो क्वालिटी है ट्रांसपोर्ट के लिए एकदम सही है, वो परफेक्ट कंडीशन में है कि आपकी शिपिंग को पूरा कर सके। ये नहीं है कि वो आपको कोई ऐसा शिप दे दे जिसकी कह सकते हैं जो क्वालिटी हो अच्छी ना हो, वो शिपिंग के लिए परफेक्ट ही ना हो, लेकिन वो आपको दे दे। लेकिन अगर ऐसी कंडीशन में कोई ऐसा शिप शिप ओनर देता है जो परफेक्ट नहीं है शिपिंग पर्पज़ के लिए, तो वो उसके लिए जो अगर हमें कोई लॉस होता है तो उस लॉस के लिए हमारा शिपर लाइबल होगा, शिप ओनर लाइबल होगा। बात करते हैं दूसरा, इसमें एक एक्सपेक्ट एक्सेप्शंस भी है कुछ कि से किन कंडीशंस में हम उसका जो कह सकते हैं उस शिप को अनवर्थी मानेंगे उस शिप को। तो होता है कई बार आपके जो शिपर हैं, आपके शिप ओनर ने तो उन्हें शिप प्रॉपर अच्छी कंडीशन में दिया, क्वालिटी में दिया, परफेक्ट था शिपिंग के लिए, लेकिन आपका जो अब शिपर था वो शिप को बिना फ्यूल फुल करे निकल गया वहाँ से, ना उसके पास उसने हैंडलिंग इक्विपमेंट के लिए, और इन सबको लिए बिना अपनी शिप पर वो अपने ट्रांसपोर्ट को या कह सकते हैं अपने जो कैरिज था उसको शुरुआत कर दिया, अपने जो ट्रैवल था उसमें निकल पड़ा। तो इस कंडीशन में उसका जो शिप होगा वो अनवर्थी होगा, उसके लिए कोई भी अगर लॉस होता है तो यहाँ यहाँ पर हमारा जो शिप ओनर है उसके लाइबल नहीं होगा, क्योंकि उसमें फ्यूल डलवाना, उसके लिए इक्विपमेंट चेक करना, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है, आपके शिपर्स की होती है। दूसरा होता है रीजनेबल डिस्पैच। अब रीजनेबल डिस्पैच की बात करें तो इसके अंदर होता है कि आपका जो प्रोडक्ट है, आपका जो गुड्स है, उसमें शिप ओनर उसकी एक तरह से कैरेज का काम करता है कि आपके प्रोडक्ट की पूरी गारंटी लेता है, एक तरह से रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है कि आपके प्रोडक्ट को रीजनेबल टाइम पर डिस्पैच कर देगा। क्योंकि अगर आपका प्रोडक्ट रीजनेबल टाइम पर आपके फाइनल डेस्टिनेशन पर ना पहुंच पाए तो उस कंडीशन में आपके ऑर्डर की कोई वैल्यू नहीं बचती। तो यहाँ पर यह हमारा शिप ओनर का काम होता है कि वो उसका जो डिस्पैच टाइम होता है एंड ऑफ वोएज का, उसको रीजनेबल टाइम में कम से कम टाइम पर कंप्लीट करे, क्योंकि जितनी जल्दी आप अपने प्रोडक्ट को फाइनल डेस्टिनेशन तक पहुंचाएंगे उतनी ही जल्दी वो कह सकते हैं वो प्रोडक्ट एफिशिएंट होगा, दूसरों के लिए इंपॉर्टेंस होगा, दूसरों के लिए यूजफुल होगा।
नेक्स्ट होता है आपका नो अनड्यू डेविएशंस। अब इसमें होता है कि आप अगर आपके कॉन्ट्रैक्ट के अंदर, मतलब आपका जो कॉन्ट्रैक्ट होता है आपका शिपर का और शिप ओनर का, अगर उसके अंदर ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं किया गया है कि हम किस रूट का यूज़ करेंगे अपने ट्रांसपोर्ट के लिए, अपने कह सकते हैं अपने रूट के लिए, तो वहाँ पर उस रूट का यूज़ किया जाता है जो नॉर्मली अदर कस्टमर्स के थ्रू यूज़ किया जा रहा है। लेकिन अगर आप किसी ऐसे ही रूट का यूज़ करते हो, मतलब कई बार ऐसी कंडीशंस आ जाती है हमारे पास सी ट्रांसपोर्ट के अंदर कि हमें अपने रूट को डाइवर्ट करना होता है। तो डाइवर्ट करने के हमारे पास यहाँ पर दो चॉइस होती हैं कि एक तो हम अपने रूट को डाइवर्ट करते हैं कि हमारा जो ह्यूमन रिसोर्स है उसकी सिक्योरिटी के लिए, हमारा जो स्टाफ है उसके ऊपर, या हमारी जो लाइफ होती है ह्यूमन लाइफ है उसकी सिक्योरिटी के लिए। तो अगर हम अपनी ह्यूमन लाइफ की सिक्योरिटी के लिए उसका जो रूट होता है उसको डेविएट करते हैं, चेंज करते हैं, तो उस कंडीशन में हमारा जो शिप ओनर है वो किसी भी लॉस के लिए लायबल नहीं होगा, उसके ऊपर कोई भी केस नहीं कर सकता या उसके ऊपर कोई इश्यू नहीं कर सकता अगेंस्ट कि उसने अपने रूट को बदल दिया। लेकिन अभी अगर वो सिर्फ इसलिए अपने रूट को बदल दे कि उसकी जो प्रॉपर्टी थी उसके ऊपर या उसकी शिप की जो क्वालिटी थी, मतलब ह्यूमन लाइफ को छोड़कर किसी और चीज़ के लॉस को बचाने के लिए अगर वो अपना रूट बदलता है, तो उस कंडीशन में वो लाइबल होगा लॉस के लिए, उसे जस्टिफाई करना पड़ेगा कि उसने रूट को क्यों बदला। अब नेक्स्ट है पॉइंट आपका अंडरटेकिंग बाय चार्टर्स। अब अंडरटेकिंग बाय चार्टर्स में होता क्या है, इसके अंदर आपका जो चार्टर होता है वो लीगल होता है कि आपके प्रोडक्ट को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने के लिए। अब अगर उसे लगता है कि कोई ऐसा प्रोडक्ट है जो डेंजरस नेचर का है जो कि ट्रांसपोर्ट के टाइम में या इन ट्रांजिट टाइम में उसके लिए कह सकते हैं डेंजरस हो सकता है, तो वो हमारा चार्टर है उस प्रोडक्ट को वहीं छोड़ देगा, वो उस प्रोडक्ट को कैरी नहीं करेगा। और अगर इसी के अंदर हम टाइम चार्टर की बात करें तो टाइम चार्टर में जो अगर कोई डेंजरस कार्गो होता है तो जो शिप होता है वो उसको किसी ना किसी सेफ पोर्ट पर छोड़ देता है या उसको अपने ऊपर लोड ही नहीं करता। तो मतलब ये आपकी अंडरटेकिंग होती है चार्टर्स की कि वो किसी ऐसे प्रोडक्ट को अपने शिप पर लोड ना करे जो कि शिप के लिए डेंजरस हो या अदर किसी भी कार्गो की लोडिंग और डीलोडिंग को डिले करें। तो ये होता आपका अंडरटेकिंग बाय चार्टर्स। हम बात करते हैं बिल ऑफ लेडिंग। तो बिल ऑफ लेडिंग होता क्या है कि आपको पता ही होगा वैसे मैं तो, कि जब आप अपने प्रोडक्ट को शिप पर लोड करते हैं तो उसका जो ओनर होता है, जो चार्टर होता है या शिप का जो मास्टर होता है, आपको एक बिल देता है, एक रिसिप्ट देता है एज एविडेंस कि आपने अपने प्रोडक्ट को उस शिप पर लोड कर दिया है और अब आपका प्रोडक्ट आपके पोर्ट से आपका जो फाइनल डेस्टिनेशन पोर्ट है वहाँ पर निकलने के लिए तैयार हो चुका है। मतलब वो अब, अब वहाँ पर आपकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है हमारे शिपर की वो खत्म हो जाती है। उसके बाद हमारे जो गुड्स की सेफ्टी होती है, सिक्योरिटी होती है, और जो उसके अगर कोई लॉस होता है इन ट्रांजिट टाइम में तो उसके लिए लाइबल कौन होता है, आपका शिप ओनर होता है या कह सकते हैं जो शिपर होता है, मास्टर होता है, वो सब उनके लॉस के लिए लाइबल होता है। तो एक तरह से एक एविडेंस है बिल ऑफ लेडिंग कि आपने अपने प्रोडक्ट को शिप पर लोड कर दिया है और आप जो शिप थी उसने आपके प्रोडक्ट को रिसीव कर लिया है। और functions of bill of lading. अब बिल ऑफ लेडिंग के फंक्शंस क्या होते हैं, तो सबसे पहला है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ कैरेज। एक तरह से कह सकते हैं कि इस तरह का एक कॉन्ट्रैक्ट होता है कैरेज का, कि मतलब बिल ऑफ लेडिंग के थ्रू में पता लगता है, एक एविडेंस होता है कि हमने अपने प्रोडक्ट को किसी शिप के ऊपर या किसी भी तरह के कैरिज के ऊपर लोड कर दिया गया है फॉर the transport के लिए। दूसरा होता है डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल। जब हम बिल ऑफ लेडिंग की बात करते हैं तो जैसे अगर कोई अपनी कंट्री में हमारे पास जैसे कोई भी कंट्री होती है तो यहाँ पर आपका जो एक्सपोर्टर होता है वो प्रोडक्ट को शिप पर लोड कर देता है और वो जो डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल होता है, मतलब जो ओनरशिप होती है कुछ टाइम के लिए शिप ओनर को दे देता है या जो शिप का कैप्टन होता है, जो इसका मास्टर होता है, चार्टर होता है, उनको दे देता है। जिस टाइम तक हमारा प्रोडक्ट उस शिप के ऊपर लोड रहता है, उस पूरे प्रोडक्ट का जो ओनरशिप होती है, जो उसका पोजेशन होता है, वो शिप ओनर के पास होता है। और जैसे ही वो फाइनल डेस्टिनेशन पर पहुँचता है शिप, उसके जो पोर्ट होता है फाइनल डेस्टिनेशन हमारे पोर्ट का, या कह सकते हैं कार्गो का, उस टाइम वो जो डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल होता है, मतलब वो प्रोडक्ट हमने उस शिप पर लोड किया लेकिन हमारे शिप ओनर का नहीं था, लेकिन वो अब उस प्रोडक्ट को किसी थर्ड पर्सन को या हमारा जो कह सकते हैं फाइनल डेस्टिनेशन था उस प्रोडक्ट का, या जो हमारा इम्पोर्टर था उसके नाम पर उस प्रोडक्ट को दे सकता है, उसे ट्रांसफर कर सकता है in the processing of documents. तो ये करता आपका डॉक्यूमेंट्स ऑफ टाइटल। लास्ट आपका receipt of goods. Receipt of goods का मतलब क्या है कि अगर हमने कोई डॉक्यूमेंट कार्गो गुड्स शिप पर सेंड करा है तो हमारे पास कोई ना कोई एविडेंस होना चाहिए, क्योंकि अगर इन फ्यूचर शिप ओनर या आपका जो कैप्टन है या आपका जो पायलट है वो मना कर दे कि मैंने या मेरे शिप पर ऐसा कोई प्रोडक्ट रिसीव ही नहीं किया गया, तो उस कंडीशन में हमारे पास कोई ना कोई एविडेंस होना चाहिए जिसके थ्रू हम प्रूफ कर सके कि हमने उस प्रोडक्ट को शिप पर लोड किया था for, for the purpose of transport या एक्सपोर्ट। तो ये तीन फंक्शन है आपके बिल ऑफ लेडिंग के। अब बात करते हैं डिफरेंस की बिल ऑफ लेडिंग और चार्टर पार्टी के बारे में। तो बिल ऑफ लेडिंग क्या है? It is a receipt from goods on board and a contract for carriage of goods. तो एक तरह से आपकी रिसिप्ट होती है कि आपके प्रोडक्ट को शिप पर रिसीव कर लिया गया है और अब आपके प्रोडक्ट को कैरिज कर दिया जाएगा कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से, मतलब एक तरह से कॉन्ट्रैक्ट भी होता है कैरिज ऑफ गुड्स का। अब चार्टर पार्टी की बात करें, it is a contract of hiring a ship और अ पार्ट ऑफ it. अब चार्टर पार्टी की हमने बात करते हैं तो उसके अंदर हम किसी शिप के अंदर अपने प्रोडक्ट को दूसरी जगह नहीं भेजते, बल्कि हम एक शिप के पार्ट को या पूरे शिप को ही खुद हायर कर लेते हैं अपने प्रोडक्ट को एक जगह से दूसरी जगह तक पहुँचाने के लिए। तो वहाँ पर जब उसे हायर करते हैं, वहाँ पर हमें जो एक कह सकते हैं डॉक्यूमेंट मिलता है हायर करने के बाद शिप को, वो चार्टर पार्टी कहलाता है। और जब हम अपने प्रोडक्ट को किसी शिप ओनर को दे देते हैं, उसके शिप पर लोड कर देते हैं for the purpose of export, तो वहाँ से हमें मिलता है बिल ऑफ लेडिंग। अब बिल ऑफ लेडिंग क्या है? Act like document of title. मतलब बिल ऑफ लेडिंग क्या है, यहाँ से एक्सपोर्टर ने अपने प्रोडक्ट को शिप पर लोड किया, प्रोडक्ट तो हमारे एक्सपोर्टर का था, उस पर ऊपर जो ओनरशिप थी, टाइटल था, वो अभी तक एक्सपोर्टर का था, लेकिन जैसे हमने अपने प्रोडक्ट को शिप पर लोड करते हैं उसके बाद हमारा जो शिप ओनर है उसका, उसके लिए कह सकते हैं रिस्पॉन्सिबल हो जाता है उसकी सारी सिक्योरिटीज़ के लिए, हर चीज़ के लिए, टाइटल के लिए। तो जब उसको उसका एक्सपोर्टर मिलता है फाइनल पोर्ट पर, तो वो उस प्रोडक्ट को उसके टाइटल के साथ उस इम्पोर्टर को ट्रांसफ़र कर देता है। तो ये आपका जो बिल ऑफ लेडिंग है act as a document of title, मतलब हमारे शिपर के पास, हमारे शिप ओनर के पास उसका टाइटल नहीं होता, लेकिन फिर भी वो उस प्रोडक्ट को एज अ टाइटल दूसरे को ट्रांसफ़र कर सकता है, कर देता है, मतलब जिसका फाइनल कह सकते हैं इंपोर्टर होता है। अब चार्टर पार्टी की बात करें, charter party does not act like a document of title, लेकिन चार्टर पार्टी में ऐसा कुछ भी नहीं होता। अब बिल ऑफ लेडिंग की बात करें, can be transferred by endorsement. अब जो आपकी बिल ऑफ लेडिंग होती है इसको हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं किसी थर्ड पार्टी को, फोर्थ पार्टी को एंडोर्समेंट के थ्रू। हो सकता है हमारा जो बिल ऑफ लेडिंग था, हम अपने, हमने अपने इंपोर्टर को भेजा कि वो अपने पोर्ट पर, अपनी कंट्री में, अपने कह सकते हैं कस्टम एरिया पे उस प्रोडक्ट की रिसीविंग ले ले, डिलीवरी ले ले, और हो सकता है हमारा जो इंपोर्टर था वो उस प्रोडक्ट की डिलीवरी ना ले सके या वो उस प्रोडक्ट को, उस ऑर्डर को किसी थर्ड पर्सन को सेंड कर दे बिल ऑफ लेडिंग को, कि वो उसके बिहाफ पर जाकर उस प्रोडक्ट को रिसीव कर ले। तो बिल ऑफ लेडिंग को हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं, लेकिन जो चार्टर पार्टी होता है इसके अंदर हम उस, जो हमारा कॉन्ट्रैक्ट होता है, जो हम शिप हायर करते हैं, उसको हम ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। अब बिल ऑफ लेडिंग के अंदर बात करें, does not amount to lease of ship. अब इसके अंदर आपका जो हम लीज पर नहीं लेते बिल ऑफ लेडिंग के अंदर, क्योंकि हम सिर्फ एक हायर, अ, फ्लाइट पे कर देते हैं अपने प्रोडक्ट को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने के लिए। लेकिन हम चार्टर पार्टी की बात करें तो इसके अंदर एक लीज के लिए एक अमाउंट पे किया जाता है शिप को। हो सकता है वो हमने पूरे पूरे शिप को हायर किया हो या उसके किसी पार्ट को हायर किया हो। अब बिल ऑफ लेडिंग की बात करते हैं, it always refers to transport of goods to a specific port of call. अब बिल ऑफ लेडिंग में क्या होता है कि हम किसी स्पेसिफिक पोर्ट से अपने प्रोडक्ट को, अपने कार्गो को किसी दूसरी स्पेसिफिक पोर्ट या कार्गो पर भेजते हैं, तो उसके लिए यूज़ किया जाता है आपका बिल ऑफ लेडिंग। लेकिन चार्टर पार्टी का होता है कि आपका टाइम बेस्ड और वोगेज बेस्ड होता है। इसके अंदर ये नहीं है कि आप स्पेसिफिक पोर्ट के लिए यूज़ करते हैं। अगर आपने कोई शिप हायर करा है तो आपकी खुद की एक डेस्टिनेशन होगी, आप अपने अकॉर्डिंग, अपने टाइम के अकॉर्डिंग उस शिप को, अपने जो प्रोडक्ट है उसको एक जगह से अपने स्पेसिफाइड पोर्ट पर ले जा सकते हैं। तो ये था difference between different, uh, bill of lading and charter party. अब liabilities of a carrier by sea. अब अगर कोई हमारे जो कैरियर है, जो मतलब जो वाहक होते हैं, हमारे प्रोडक्ट को, हमारे कार्गो को एक पोर्ट से दूसरे पोर्ट तक लेके जाते हैं, तो उनकी जो लाइबिलिटीज़ होती हैं उनके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले जो लाइबिलिटी होती है लॉस और डैमेज ड्यू टू नेग्लिजेंस। मतलब अगर उस ट्रांजिट टाइम के बीच में हमारा जो कह सकते हैं, जो कह सकते हैं जो हमारा जो कैरियर होता है, अगर उसकी कमी की वजह से, उसके नेग्लिजेंस की वजह से या उसके किसी फॉल्ट की वजह से अगर कोई लॉस होता है तो उस उस लॉस के लिए उसकी जो कहते हैं भरपाई की जाती है, उसका जो फुलफिल किया जाता है उसके अमाउंट को, उसके लिए हमारा कैरियर रिस्पॉन्सिबल होगा। नेक्स्ट है आपका नो लिमिटेशंस। मतलब अगर हमारे करियर की कुछ ना कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है और अगर वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को पूरी ना कर पाए और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की वजह से कोई लॉस होता है हमारे प्रोडक्ट में, हमारी क्वालिटी में, या हमें लॉस होता है, हमारे प्रोडक्ट डैमेज हो जाते हैं, तो उस कंडीशन में भी हमारा जो कैरियर होता है वो लाइबल होएगा उस लॉस को पूरा करने के लिए। तीसरा होता है no liability for misstated value. अब इसमें होता है कई बार आपके जो शिप ओनर होते हैं या आप सॉरी आपके जो शिपर होते हैं, मतलब वो शिपर जो अपने प्रोडक्ट को दूसरे पोर्ट पर भेजना चाहते हैं, तो कई बार वो अपने कॉन्ट्रैक्ट में अपने प्रोडक्ट की, अपने कार्गो की गलत इन्फॉर्मेशन फिल कर देते हैं। तो अगर किसी हमारे शिपर ने अपनी गलत इन्फॉर्मेशन फिल कर रखी है कार्गो की, तो उसके बाद अगर कोई लॉस होता है उस गलत वैल्यू की वजह से, तो हमारे यहाँ पर जो कैरियर होगा वो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा। कि यहाँ पर जो कह सकते हैं फ्रॉड होता है, जो चीट होता है, वो कहीं ना कहीं हमारे शिपर ने पहले ही कर चुका होता है वो हमारे कैरियर के साथ। अपनी तरह से कह सकते हैं अपनी वैल्यू कम या ज़्यादा उसने गलत वैल्यू, गलत इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करी होती है शिप ओनर को, कैरियर को। नेक्स्ट आपका एक्सटेंट ऑफ लाइबिलिटी। अब एक्सटेंट ऑफ लाइबिलिटी के अंदर बात करते हैं कि अगर कोई भी लॉस होता है तो उसके लिए कितना उन्हें पे करना पड़ेगा। तो इसके अंदर एक वैल्यू दी गई है आपका, अगर triple six point six seven मतलब six hundred sixty seven point sixty seven S D R per unit आपको वैल्यू मैक्सिमम पे करनी पड़ेगी। मतलब एस डी आर क्या होता है, एक तो से करेंसी की तरह यूज़ किया जाता है इसे इंटरनेशनल ट्रेड में। तो आपकी जो लॉस की वैल्यू होती है, मैक्सिमम जो लॉस हम देते हैं डैमेज के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, वो होता है six hundred sixty six point sixty seven S D R के इक्वल होता है वो। अब नेक्स्ट बात करते हैं liability in case of dangerous goods. अब liability in case of dangerous goods होता क्या है कि जैसे कई प्रोडक्ट ऐसे होते हैं जैसे एक्सप्लोसिव हैं, केमिकल्स हैं, जो कि डेंजरस नेचर्स के होते हैं। तो अगर होता है कि हमारा जो कार, जो हमारे कैरियर है उनको लेके जा रहे हैं और इन कंडीशन उन्हें लगता है कि वो कैरियर या वो प्रोडक्ट या कह सकते हैं वो एक्सप्लोजिव उनके लिए या उनके प्रोडक्ट को डैमेज कर रहे हैं या उनकी सिक्योरिटी पर्पस के लिए खतरनाक है, तो वो उनको कभी भी कह सकते हैं, कह सकते हैं क्या उन्हें रिलीज़ कर सकते हैं, उनको अनलोड कर सकते हैं, डिस्पैच कर सकते हैं। उसके लिए उन्हें कोई भी कंपनसेट देने की नीड नहीं होती। क्योंकि शिपर हमारा क्या होता है कि वो किस लिए करता है, क्योंकि अगर वो उस प्रोडक्ट को वहाँ पर रिलीज़ ना करे, डिस्पैच ना करे, डिस्पैच नहीं करेगा, डिस्चार्ज नहीं करेगा, तो हो सकता है कि टोटल के टोटल पूरे शिप को डैमेज कर दे या फिर जो उसका टोटल कार्गो शिप के ऊपर उसको भी डैमेज कर दे। नेक्स्ट आपका टाइम बेस्ड लाइबिलिटी। अब टाइम बेस्ड लाइबिलिटी के अंदर बात करी गई है कि अब आपको अगर कोई भी लॉस होता है, आपका कोई डैमेज हुआ है, तो आप उसको कब तक उसके लिए क्लेम करेंगे। तो मतलब आपकी जो डिलीवरी टाइम होता है उसके वन ईयर के अंदर अंदर आपको उसके कैरियर के अगेंस्ट अपनी जो फाइल केस आपको फाइल करना होता है, अपनी कंप्लेंट फाइल करनी होती है, आपको फाइल करनी होगी विद इन वन ईयर। मतलब जैसे आपकी डिलीवरी होती है, अगर आपको कोई लगता है आपको कोई लॉस हुआ है, डैमेज हुआ है, तो विद इन वन ईयर आप उस कैरियर के अगेंस्ट अप्लीकेशन फाइल कर सकते हैं, तब तक ही वो उसके लिए लाइबल होगा। अगर आपका एक साल से ज़्यादा का टाइम हो चुका है तो हमारा कैरियर किसी भी लॉस के लिए लाइबल नहीं होता। अब shippers line and maritime line, अब दो रूल्स के बारे में बात करते हैं कि अब शिपर लाइन होता क्या है। तो नॉर्मली एक तरह से इसके अंदर बात करेंगे कि पोजेशन होता है इसके अंदर नॉर्मली हमारे शिप ओनर के पास। मतलब हमने कोई प्रोडक्ट शिप पर लोड किया, अब वो हमारा शिप ओनर है, हमारे उस पूरे प्रोडक्ट के ऊपर एक तरह उसका पोजेशन होता है, कब्जा होता है कि जब तक अब हम उसे उसकी टोटल पेमेंट ना कर दे, मतलब जब तक हम अब जो शिप ओनर है वो पेमेंट कंप्लीट नहीं पाएगा तब तक वो हमारे प्रोडक्ट को हमें नहीं देगा। मतलब उसके पास हमारे पूरे प्रोडक्ट का प्रोसेसन है, हमारे प्रोडक्ट पे एक तरह से कह सकते हैं उसका कब्जा हो जाता है हमारे हर गुड्स के ऊपर, हमारे कार्गो के ऊपर, क्योंकि वो अब उसके शिप के ऊपर है और हमारे प्रोडक्ट पर उसका कब्जा हो जाता है। एक तरह से कह सकते हैं इस रूल को इसलिए बनाया गया था कि आपके जो भी शिप ओनर है अपनी पेमेंट को इजीली एक्सेप्ट कर पाए, उन्हें अपनी पेमेंट को इसलिए रिकवर कर सकें। तो कई बार कंडीशन क्या होती है, आपके शिपर हैं वो पेमेंट नहीं देते या पेमेंट देने में बहुत ज़्यादा टाइम लगाते हैं, तो यहाँ पर शिप ओनर्स के पास ये राइट है कि वो उनके प्रोडक्ट को, उनके कार्गो को अपने पास पोजेशन में रख सकें, वो उसको तभी डिस्चार्ज करें जब उन्हें उनकी कंप्लीट पेमेंट मिल जाए। दूसरा होता है आपका मैरीटाइम लाइन। मैरीटाइम लाइन क्या होता है कि जब आपके प्रोडक्ट को पोर्ट पर लोड किया जाता है या डिसलोड किया जाता है या आपके अनलोडिंग या डिलोडिंग की जाती है, तो वहाँ पर आपके जो कुछ ना कुछ कार्गो पर या आपके जो पोर्ट पर एडिशनल टाइम लगता है, वहाँ पर कुछ ना कुछ पेमेंट दी जाती है, पेमेंट करी जाती है शिप ओनर्स के थ्रू। तो यहाँ पर अब आपका जो शिप है वो पोर्ट से तभी डिस्चार्ज होएगा, तभी डिस्चार्ज होने की परमिशन मिलेगी उसके शिप ओनर से, जब तक कि उसका जो प्रॉपर अमाउंट बनता है, प्रॉपर फ्राइट होता है, जब प्रॉपर कॉस्ट होती है उसके लोडिंग और डिसलोडिंग की, जब तक वो हमारे जो शिपर हैं उसको पे ना कर दें। तो ये दोनों रूल्स रेगुलेशंस इसलिए बनाए गए नॉर्मली कि हमारे जो शिप ओनर्स हैं वो कहीं ना कहीं अपनी जो पूरी पेमेंट होती है, फ्राइट होती है, उसको सेफली रिसीव कर सके। अब नेक्स्ट बात करेंगे बॉटमरी एंड रिस्पोंडेंटिया बॉन्ड। अब रिस्पोंडेंटिया बॉन्ड की अगर हम बात करते हैं, ये दो तरह से बॉन्ड है आपके, बॉटमरी और रिस्पोंडेंटिया। अगर हम बात करते हैं सिर्फ आपके रिस्पोंडेंटिया बॉन्ड की, तो इसके अंदर क्या होता है कि जैसे हमारा कोई शिपर है, मतलब हमारा जो कार्गो है वो एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है और रास्ते में कई बार हमारे मास्टर को लगता है या हमारा जो पायलट है, हमारा जो कैप्टन है, उसे लगता है कि उसे कुछ ना कुछ फाइनेंस की नीड है, उसको कुछ कह सकते हैं अपडेट करवाना है या उसके रिपेयरेंस की नीड है उसे उस ट्रांसपोर्ट के टाइम में, वॉयेज के टाइम में, तो वहाँ पर उसके पास फाइनेंस नहीं होता। तो क्या करता है वो कि अपने किसी गुड्स को, अपने कार्गो को किसी पोर्ट पर एज अ कह सकते हैं कोलेट्रल धरकर वहाँ से अपने शिप को रिपेयर करवा लेता है और बाद में उसको एज अ बॉन्ड यूज़ करके उसे वापस ले लेता है। मतलब उसके पास पैसे नहीं होते तो क्या करता है, किसी पोर्ट पर जाता है और वहाँ पर वो अपने जो उसके पास गुड्स होते हैं, कार्गो होते हैं, उनको एज अ बॉन्ड वहाँ पर प्रोवाइड कर देता है उन्हें और उसे एज अ कोलेट्रल यूज़ करके अपने लिए वहाँ पर फंड राइज कर लेता है, अपने लिए एक तरह से कुछ ना कुछ फाइनेंस की नीड को पूरी कर लेता है, जिसके थ्रू अपने वो शिप को रिपेयर करवा लेता है। और बाद में जब वो अपने फाइनल डेस्टिनेशन पर पहुंचता है या उसके पास जब उसका कॉन्टैक्ट हो जाता है उसके शिप ओनर से, तो उस कंडीशन में वो अपने जो कार्गो को उसने वहाँ पर दिया था, फंड्स फंड्स के लिए यूज़ किया था, उस कार्गो को वहाँ से ले लेता है। लेकिन दूसरा होता है इसके अंदर आपका रिस्पोंडेंटिया बॉन्ड। रिस्पोंडेंटिया बॉन्ड होता है कि इसके अंदर आपका जो कैप्टन है, आपका जो मास्टर है, जब उसे कई बार आपके वॉयज के बीच में फंड की नीड होती है, फंड बोरो करने पड़ते हैं, तो इसके लिए वहाँ पर यूज़ करता है आपके शिप के पेपर्स को, आपके शिप को या आपके फ्लाइट चार्जेस को। मतलब वो उन डॉक्यूमेंट्स को वहाँ पर सबमिट कर कर अपने लिए वहाँ पर फंड को राइज करता है। क्योंकि कई बार होता है कि हमें बहुत ज़्यादा, बहुत लंबी लंबी ये यात्राएँ करते हैं, इनका जो ट्रांसपोर्ट होता है बहुत लंबा होता है, तो कई बार ऐसी कंडीशंस हो, हो पा, हो जाती हैं कि जहाँ पर नेविगेशन सिस्टम काम नहीं करता, हमारे कैप्टन्स हैं, हमारे कह सकते हैं पायलट हैं, वो प्रॉपर कॉन्टैक्ट नहीं बना पाते हमारे शिप ओनर से। तो उस कंडीशन में उन्हें खुद ही अपने लिए फाइनेंस को, फाइनेंस को इकट्ठा करना होता है, फाइनेंस को कलेक्ट करना होता है, उसका कुछ ना कुछ अपने पास कह सकते हैं अरेंजमेंट करना होता है। तो उस कंडीशन में जो उनके पास कार्गो होता है या जो उनका शिप होता है, जो उसके डॉक्यूमेंट्स होते हैं, फ्लाइट चार्ज होते हैं, उनको एज ए कोलेट्रल यूज़ कर कर वो अपने लिए कह सकते हैं जो फंड को बोरो कर लेते हैं। अब carriage of goods by air, अब बाय एयर की बात करें तो आपको पता ही है कि जिस तरह हम जब बाय एयर ट्रांसपोर्ट का यूज़ करते हैं अपने गुड्स को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने के लिए, तो उसी को हम कहते हैं carriage of goods by air. Normally इसकी जो स्पीड होती है बहुत ज़्यादा होती है कंपेरिजन टू किसी भी और कार्गो के या और किसी कैरेज मीडियम के। इनकी जो कॉस्टिंग होती है वो सबसे ज़्यादा होती है, चाहे हम उसे कंपेयर करें आपके वाटर ट्रांसपोर्ट से, चाहे हम रोड ट्रांसपोर्ट से, चाहे आपके लैंड ट्रांसपोर्ट से। तो कॉस्टिंग में सबसे ज़्यादा होता है ये, और इसकी जो एक्यूरेसी होती है, स्पीड होती है, वो भी सबसे ज़्यादा होती है। अब इसकी लाइबिलिटी के बारे में बात करेंगे तो लाइबिलिटी इसमें आपकी दो की होती है, एक होती है आपकी कैरियर की। तो सबसे पहले कैरियर की लाइबिलिटी क्या होती है, मतलब वो पर्सन जो आपके प्रोडक्ट को एक पोर्ट से, एक डेस्टिनेशन से दूसरी डेस्टिनेशन तक ले जाता है और उस डेस्टिनेशन के बीच में अगर कोई भी लॉस होता है तो वो उसके लिए खुद रिस्पॉन्सिबल होता है। इसके अंदर होता है कि आपका जो कैरियर होगा लाइबल होगा आपके किसी भी कार्गो डैमेज के लिए जो कि आपके, आपके प्रोडक्ट को एयरपोर्ट पर लोड करने के टाइम या उसके डिलीवरी के टाइम पर या ट्रांसशिपमेंट के टाइम पर होता है लॉस। मतलब प्रोडक्ट को जब हम शिप, इसमें सॉरी प्लेन पर आप लोड करते हैं एयरपोर्ट पर, या जब आप अपने प्रोडक्ट की डिलीवरी देते हैं या आप ट्रांसशिपमेंट का यूज़ करते हैं, तो इस कंडीशन में अगर किसी भी कंडीशन में कोई लॉस जनरेट होता है वहाँ पर, तो उस लॉस के लिए आपका जो कैरियर होता है वो रिस्पॉन्सिबल होगा। कैरियर मीन्स आप कह सकते हैं आप, आप जिस भी एयरलाइंस का यूज़ करते हैं वो एयरलाइंस उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होगी। अब बात करते हैं पोजीशन ऑफ the consignor. अब पोजीशन ऑफ the consignor की अगर हम बात करें तो पोजीशन क्या होती है कि आपका जो शिपर होता है वो प्रोड्यूस करता है A W A bill for the delivery of goods to a carrier. A W A कह सकते हैं कि तरह से एक एविडेंस होता है, एक रिसिप्ट होती है। जिस तरह हम बिल ऑफ लेडिंग यूज़ करते हैं अपने वाटर ट्रांसपोर्ट के अंदर, तो यहाँ पर एयर ट्रांसपोर्ट के अंदर ए डब्ल्यू बी बिल को यूज़ किया जाता है as a receipt of delivery.
अब इसके अंदर कुछ ना कुछ हमारी कह सकते हैं कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी हैं हमारी, कह सकते हैं कुछ लिमिटेशंस भी हैं, तो उनके बारे में बात कर लें कि अगर आपका जो कार्गो है वो डिलीवर नहीं होता हमारे फिक्स टाइम पर, प्री शेड्यूल डेस्टिनेशन पर, तो उसके लिए हमारे कौन रिस्पॉन्सिबल होगा, हमारा कैरियर रिस्पॉन्सिबल होगा। अगर आपका कार्गो जो है वो डैमेज हो जाता है तो आपका जो कंसाइनी है वो उसके अगेंस्ट केस फाइल कर सकता है within seven days of arrival. मतलब हमारा जो रिसीवर था उसे लगता है कि उसका जो प्रोडक्ट आया वो डैमेज प्रोडक्ट है, तो उस कंडीशन में within seven days of delivery हमारा जो कंसाइनी है वो केस फाइल कर सकता है अगेंस्ट कैरियर के, कैरेज के। और लास्ट होता है अगर आपको लगता है कि आपका जो, अ, आपने कोई क्लेम करा है वो एक्सेप्ट नहीं किया गया है बाय कैरियर के थ्रू, तो उस कंडीशन में भी आप उसके against within two five year, within two year आप non delivery, non defective delivery की अगेंस्ट फाइल केस कर सकते हैं। तो ये था आपका carrier of goods by air. तो नॉर्मली इसके अंदर हम यूज़ करते हैं ए डब्ल्यू बी बिल का as a delivery purpose, as a receiving of documents. अब carriage of goods by land and rail. अब इसके अंदर क्या होता है कि हम अपने प्रोडक्ट को लैंड और रेल की हेल्प से एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाते हैं। तो लैंड और रोल के अंदर अगर हम बात करें, रेल के अंदर बात करें, तो इसके अंदर हमारे दो कन्वेंशन हैं। एक है हमारा सी I am convention जो कि आपका 1970 में आया था, और दूसरा आपका सी एम आर कन्वेंशन जो कि आपका 1956 के अंदर आया था। तो अगर हम बात करते हैं हमारे सी एम आर कन्वेंशन के बारे में, तो ये बात करता है कि जब हम अपने प्रोडक्ट को by air, by water, by road, मतलब आप कह सकते हैं जो आपका रेलवे होता है, रेलवे ट्रैक को छोड़कर रेलवे का यूज़ कर कर आपके जितने भी ट्रांसपोर्ट बच जाते हैं रोड के अंदर, जिनको हम कैलकुलेट कर पाते हैं, जिसे हम रोड यूज़ कर रहे हैं, ट्रक यूज़ कर रहे हैं या फ्लाइट यूज़ कर रहे हैं, वाटर ट्रांसपोर्ट यूज़ कर रहे हैं, तो उन सब का यूज़ तो हम करते हैं अपने सी एम आर कन्वेंशन के अंदर। उसके अंदर इसके बारे में बताया गया है। और अगर हम अपने ट्रांसपोर्ट को, अपने गुड्स को एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचाने के लिए सिर्फ रेलवे का यूज़ कर रहे हैं, रेलवे ट्रांसपोर्ट का यूज़ कर रहे हैं, तो उसके अंदर हम सी I am convention का यूज़ करते हैं। तो नॉर्मली आपके जो ये दो कन्वेंशन हैं ये आपके वेस्टर्न और यूरोप कंट्री के अंदर अप्रूव हैं, लेकिन हमारी जो इंडिया है, हमारी जो कह सकते हैं एशियन कंट्रीज है, वो इन कन्वेंशन के पार्ट नहीं है। तो हम जो ट्रेड करते हैं वो काफ़ी ना काफ़ी इनकी तरफ से आपको समझने में हेल्प पड़े, हेल्प होगी कि आपके सी एम आर कन्वेंशन होते क्या हैं, आपके सी I am convention क्या होते हैं। लेकिन हमारे इंडिया में ये कोई भी कन्वेंशन कह सकते हैं लीगली बाइंडिंग नहीं है कि हमारी जो कंट्री है इनकी सिग्नेटरीज नहीं है इन कन्वेंशन की। अब आपका जो सी एम आर कन्वेंशन होता है इसके अंदर कंसाइनमेंट नोट होता है जो कि क्या होता है, इशू किया जाता है, क्योंकि जब आपका जो कोई भी कोई वो ट्रांसपोर्ट उन्होंने हमारे प्रोडक्ट को अपने कार्गो पर लोड किया है तो हम एक रिसीविंग देते हैं, एक कंसाइनमेंट नोट दिया जाता है, इशू किया जाता है as a evidence of services, क्योंकि अब एविडेंस हो गया हमारे पास कि हमने अपने प्रोडक्ट को उस कार्गो पर लोड किया गया है, और एक तरह से कह सकते हैं रिसिप्ट ऑफ गुड का काम करता है। मतलब रिसिप्ट ऑफ गुड्स में क्या कहलाता है आपका कंसाइनमेंट नोट, मतलब एक कंसाइनमेंट नोट दिया जाता है जिसको यूज किया जाता है आपके रिसिप्ट, रिसिप्ट ऑफ गुड्स की तरह।
अब बात करते हैं carrier of goods by multi modal transport. अब जब आप एक से ज़्यादा ट्रांसपोर्ट का यूज़ कर सकते हैं, करते हैं अपने गुड्स को एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचाने के लिए, क्योंकि आजकल मैक्सिमम इसी का यूज़ किया जाता है। हम टाइम कंडीशन क्या कह सकते हैं, वेदर कंडीशंस या जो इकोनॉमिक कंडीशंस होती है, प्रोडक्ट की क्वालिटी, क्वांटिटी, हर चीज़ को नेचर को देखकर डिसाइड करते हैं कि हम किस जगह पर अपने प्रोडक्ट को किस तरह के ट्रांसपोर्ट का यूज़ कर कर वहाँ पर डिलीवरी करेंगे। तो नॉर्मली वही इसके अंदर होता है। तो इसके अंदर हम बात करें कि लाइबिलिटीज़ के बारे में कि एमटीओ की लाइबिलिटीज़ क्या हैं, क्योंकि हमने ये तो देख लिया कि हम एमटीओ के अंदर मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट के अंदर एक से दो से ज़्यादा ट्रांसपोर्ट का यूज़ करते हैं, मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट का यूज़ करते हैं अपने प्रोडक्ट को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए। लेकिन अगर इसके अंदर कुछ ना कुछ हमारी जो कह सकते हैं ऑब्लिगेशंस होती हैं, तो अगर इसके अंदर हमारा जो प्रोडक्ट है वो डिले होता है या हमारा डैमेज हो जाता है तो उसके अंदर हमारा जो एमटीओ होगा वो रिस्पॉन्सिबल होगा, जो हमारा कैरियर होगा वो रिस्पॉन्सिबल होगा उस लॉस को फुलफिल करने के लिए। क्योंकि जब हमने उन्हें अपना प्रोडक्ट दिया था उसकी कंडीशन सही थी, हमारा कार्गो प्रॉपर था, लेकिन अगर इन ट्रांजिट टाइम पे लोडिंग में, डिलोडिंग में या change of modes of transport के ड्यूरेशन में अगर कोई लॉस होता है या हमारी डिलीवरी डिले होती है तो उसके लिए हमें जो भी लॉस होता है उन सभी लॉसेस के लिए ये रिस्पॉन्सिबल होगा। और अगर हम बात करें कि अगर हमारा कोई प्रोडक्ट लॉस हो जाता है, मतलब नाइन्टी डेज, नाइन्टी डेज तक डिलीवरी नहीं पहुंचती, मतलब आज हमने कोई प्रोडक्ट अपना सेंड करा यहाँ से मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट का यूज़ कर कर और वो प्रोडक्ट 90 डेज तक हमारी फाइनल डेस्टिनेशन तक नहीं पहुंचता, तो अगर 90 डेज में वो प्रोडक्ट नहीं पहुंचता है तो उसको मान लिया जाता है कि हमारा प्रोडक्ट खो चुका है, गायब हो चुका है, और उसके बाद उसकी जो वैल्यू होती है वो वैल्यू हमारे एमटीओ को या उनका जो एजेंट होता है उसको फुलफिल करनी पड़ती है, पे करनी पड़ती है। अब हमारे पास कुछ रूल, रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं कि अगर हमारा जो लॉस होता है वो क्लेमेबल होता है तो हमें किस तरह हमारी लाइबिलिटीज़ होगी और हमें कितना क्लेम मिलेगा। तो अब देखते हैं कि हमारा जो वैल्यू की गुड्स है वो अगर डिक्लेयर नहीं करी गई है हमारे कॉन्ट्रैक्ट ऑफ, मतलब हमारा जो कॉन्ट्रैक्ट होता है मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट का कि हम अपने प्रोडक्ट को कहाँ से कहाँ तक हमें डिलीवरी करनी है, किस तरह का हमारा गुड्स है, कितनी क्वांटिटी में है, तो उस कंडीशन में मतलब जब हमारे गुड्स की जो क्वालिटी है, नेचर है, वैल्यू हमारे गुड्स की, वो सब कुछ अननोन है हमारे लिए, तो उस कंडीशन में जो लाइबिलिटी होगी वो मैक्सिमम कितनी होगी आपकी sixty six, six hundred sixty six point sixty seven S D R, या फिर कह सकते हैं टू स्पेशल ड्राइंग पर के जी, मतलब इसके अंदर आपका two special drawing पर के जी या फिर आपका six hundred sixty six point sixty seven S D R, इन दोनों में से आपका जो भी ज़्यादा होता है उसके हिसाब से आपको लॉस मिलेगा। मतलब जो इनका एजेंट होता है एमटीओ का, तो आप एज ए कैरेज यूज़ करते हैं, ये मैक्सिमम इतने लॉस के लिए रिस्पॉन्सिबल होंगे। अब दूसरी बात होती है कि अगर आपका कॉन्ट्रैक्ट के अंदर आपने कोई भी इंक्लूड नहीं किया है कि आप अपने प्रोडक्ट को बाय शी एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाओगे या बाय इनलैंड लेके जाओगे या बाय एयर लेके जाओगे, तो आपकी जो वहाँ पर लिमिटेड आपकी जो लाइबिलिटी बनती है हमारे कैरियर की तो मैक्सिमम होती है वो 8.3 स्पेशल ड्राइंग राइट, मतलब हमारी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स की जाती है। और स्पेशल ड्राइंग्स क्या होता है, एक तरह से एक करेंसी है जो इंटरनेशनल लेवल पे इंटरनेशनल ट्रेड में यूज़ करी जाती है।
तो ये चैप्टर आपका खत्म होता है। I hope आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा इस चैप्टर के अंदर कि हम चार तरह के मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट का यूज़ करते हैं और किस किस के अंदर क्या लाइबिलिटीज़ होती है और क्या इनके Legal Aspects हैं। तो अगर आपको कोई इशू है, कोई डाउट है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, नहीं तो आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर फॉलो कर सकते हैं। तो मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care, good bye friends.